उफ, मज़ा आ गया मुंह में लेके। बस चाटने का मन कर रहा है, चूसने का मन कर रहा है, किसिंग करने का मन कर रहा है। थोड़े टाइम तो बहुत मज़ा करेंगे, इसके बाद जो होगा। हेलो एवरीवन, जय हिंद, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं हूं आपकी doctor Sarhana and welcome back to our page doctor Sarhana. दोस्तों प्लीज़ video को देखने से पहले गालियां मत बरसाइए। अब मेरी बात सुन के बहुत सारे लोग आके बोलेंगे तेरे साथ करना है, तेरे साथ चूसना है, तू डॉक्टर नहीं है, तू फेक है। भाई साहब सबसे पहले बात तो सुन लिया करो, अगर बात सुन के बोलोगे तो ऐसा वर्ड नहीं आएगा आपके मुंह पे, आपका मुंह भी गंदा नहीं होगा। तो आइए video के तरफ आगे बढ़ते हैं। हम बात कर रहे हैं ओरल सेक्स की, इसीलिए मैंने बोला चूसते हुए मज़ा आ रहा है, चाटते हुए मज़ा आ रहा है, ये सारी चीज़ ओरल सेक्स में होती है दोस्तों। दोस्तों हम आज जानेंगे ओरल सेक्स का साइंटिफिक इंफॉर्मेशन क्या है, पूरा डिटेल में जानने वाले हैं इस video में। और दूसरी बात, video में आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ लाइक कर दो, video को शेयर कर दो, क्योंकि ये video बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाला है। हर एक ज़िंदगी को बचा सकता है ये video. आपके ज़िंदगी में अगर कुछ गलत काम करते हैं तो इससे बचा सकता है ये video. इसीलिए अपने भाई बहन जो भी है सबको शेयर मारो और साथ ही साथ हमारा पेज को फॉलो कर दीजिए दोस्तों। अगर आप पेज नहीं फॉलो करेंगे तो आपको पता कैसे चलेगा कि आपके सरहाना आपके लिए क्या-क्या अच्छे अच्छी चीज़ लाती है हमेशा। सबसे पहले बात करते हैं ओरल सेक्स होता क्या है। तो दोस्तों ये सिंपल सी बात है, ओरल सेक्स मुंह से किया जाता है, टंग से किया जाता है, जो आपका जीभ होता है उससे किया जाता है। आपका जो पार्टनर है उनके प्राइवेट पार्ट में किस किया जाता है, सक किया जाता है, ठीक है। तो ऐसे चीज़ किया जाता है, ये है ओरल सेक्स। और दोस्तों हमारे साथ जुड़ने के लिए पर्सनली इंस्टाग्राम से भी जुड़ सकते हो, यहाँ पे देख सकते हो dr. sarhana. तो चलिए video में आगे बढ़ते हैं। आप बात करते हैं क्या ओरल सेक्स से कोई नुकसान होती है, कोई बीमारी होती है जो कि बहुत खतरनाक है, क्या होती है? पूरा video को देखना है तभी जाके आपको समझ में आएगा दोस्तों। तो आइए साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन की बात करते हैं। हम दो कैटेगरी में इसको डिवाइड करेंगे। नंबर वन जो साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन है, जो फिजिकल प्रॉब्लम्स होती है, इन्फेक्शन होती है, वो साइंस ने अपना साबित कर लिया है। लेकिन दूसरा जो है वो क्या है पता है? नहीं पता ना। वो है खुद को, खुद का जो दिमाग है इसको पूरा ख़राब कर देता है, एक अच्छा समाज को ख़राब करके रख देता है, आपके पॉजिटिविटी पर आपका निगेटिव इफेक्ट करता है, ये है ओरल सेक्स। दोस्तों साइंस बस आपको ये बता सकता है कि कौन सा चीज़ आपके लिए सही है और कौन सा चीज़ आपके लिए गलत है, लेकिन ये नहीं जानता ना साइंस कि इंसान के अंदर जज्बात है, इंसान इमोशनल भी हो जाता है, परेशान हो जाता है, तो ये सारे चीज़ होती है जो साइंस साबित नहीं कर सकता। दोस्तों ऐसा कौन सा भयानक बीमारी है जो आपको मौत के घाट में भी उतार सकती है?
Number one chlamydia, number two HPV, number three syphilis और भी कई सारे बीमारी है दोस्तों जो एसटीआई होती है ना, sexually transmitted infection, genital herpes में होती है। आपका जो गला होती है उसमें भी इन्फेक्शन हो जाती है। आपका जो गला होती है उसमें भी इन्फेक्शन हो जाती है, क्योंकि आप जब डीप किसिंग करते हैं किसी को, या फिर आप सक करते हैं वेजाइना को, या फिर मुंह में ले लेते हैं पेनिस को, तो भैया ये सारी चीज़ आ जाती है। Syphilis, chlamydia, gonorrhoea, HPV, HIV, बहुत सारे प्रॉब्लम होती है। फॉर एग्जांपल जैसे कि आप कॉन्डम के बिना ही आप सेक्स कर रहे हो तो इससे भी आपको नुकसान हो सकती है। अगर आप मल्टीपल पर्सन के साथ आप सेक्स करते हो तो इससे आपको नुकसान ही होगा, आपको जेनिटल हर्प्स भी हो सकता है। जेनिटल हर्प्स जब होती है ना इंसान को तो बहुत पेन होता है, बहुत ज़्यादा इंसान परेशान हो जाता है, एकदम सूखी लकड़ी की तरह हो जाता है इंसान। तो आप सोच सकते हो दोस्तों, एक इंसान की ज़िंदगी ख़त्म हो सकती है ये ओरल सेक्स से। पता है ना ये ओरल सेक्स कितना खतरनाक है। आप थोड़े टाइम के लिए मज़े लेंगे, लेकिन इसके बाद जो होने वाला है आपके साथ आप खुद सोच नहीं सकते हो दोस्तों। और दूसरी बात, ओरल सेक्स के कारण यूनाइटेड स्टेट में 20 मिलियन से भी ऊपर लोग पीड़ित हो रहे हैं इस बीमारी से हर साल। आप सोच सकते हैं कितने लोग मर चुके हैं, कितने लोगों का डेथ हो चुका है। ये बहुत सीरियस मैटर है दोस्तों, इसीलिए प्लीज़ आप लोगों से गुजारिश है कि ओरल सेक्स मत करो भैया। वो क्यों करना है जहाँ पे जो चीज़ के लिए बना होता है उस चीज़ को आप देखो ना। फॉर एग्जाम्पल अगर जानवर करता है तो ओके है, नो प्रॉब्लम, उसको समझ नहीं है, उसको बातों की समझ नहीं है, उसको कुछ भी मालूम नहीं है। लेकिन हम इंसान है भैया, एक अच्छा समाज बनाने के लिए हमें गंदी चीज़ से दूर रहना पड़ेगा। और अगर आपको दिखता है कि सामने वाला भी ऐसा चीज़ आपको सिखा रहा है या आपका दोस्त तो आपको गंदा चीज़ बोलता है, तो उस चीज़ को आप सुनो ही मत और अपने दोस्त को भी बोलो कि भाई ऐसा मत कर, तेरी ज़िंदगी खतरे में पड़ सकती है। तो आप हमेशा बोलते हो ना sarhana तुम ऐसी हो, तुम फेक हो, तुम ये हो। भैया मैं आपके लिए ही कर रही हूँ, आपके अच्छे के लिए मैं हर video में हर एक टॉपिक में बात करती हूँ ताकि आप खुल के बोल सके, अच्छे से बोल सके। लेकिन आप क्या करते हैं, सामने वालों को ही करना शुरू कर देते हो भैया, ठोकना शुरू कर देते हो, जो मर्जी वही करते हो। भाई ऐसा मत करना, आपसे गुजारिश है, बहुत ही ख़तरनाक चीज़ है। एक इंसान हो, एक अच्छा समाज बनाने के लिए हमें एक अच्छा इंसान बनना ज़रूरी है। तो सबसे पहले हमें एक अच्छा इंसान बनने के लिए गंदी चीज़ों से दूर रहना ज़रूरी है। ओरल सेक्स मत करो। बिना कॉन्डोम का सेक्स करते हो तो बोलते हो मुझे मज़ा आता है, तो भैया मज़े के चक्कर में मत पड़ो, किसी की लाइफ ख़राब हो सकती है। तो दोस्तों I hope मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। फिर मिलते हैं अगले एक न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों। और साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much. हमारे पेज को फॉलो कर देना। बाय।